हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, चैनल पर नए तो मेक श्योर उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि हम लेकर आते हैं नेहा आशीष तिवारी और सुमित महल की लेटेस्ट अपडेट। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, साथ ही कमेंट सेक्शन में अपना ओपिनियन रखना ना भूले कि भाई आपको ये वीडियो कैसे लगा। और अगर आपने मेरा चैनल ऑलरेडी सब्सक्राइब किया तो मैं आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। दोस्तों, आज जो हुआ वो एक्चुअली अनएक्सपेक्टेड था। अनएक्सपेक्टेड इसलिए था कि भाई हमें ये तो पता था कि भाई दीदी आएंगी और अपना पक्ष रखेंगी, लेकिन ये नहीं पता था कि इमोशनल कार्ड और सिंपैथी कार्ड भी खेलेंगी। ये सब चीज़ें तो हम सब जानते थे कि भाई इतनी बड़ी मिस्टेक करने के बाद यहाँ पर अपने आप को डिफेंड करेंगी दीदी, वो तो हंड्रेड परसेंट श्योर था। कोई भी इंसान आज के टाइम पे इतना दूध का धुला हुआ नहीं है कि अपनी गलती खुद आकर social media पर एक्सेप्ट कर ले और कहे हाँ भाई मैंने ये गुनाह किया है, दे दो मुझे ये सज़ा। अब इसके बजाय यहाँ पर इन्होंने सोच के रखा था कि भाई मैं पब्लिक के साथ सिंपैथी कार्ड खेलूंगी, इमोशनल कार्ड खेलूंगी, क्योंकि यहाँ पर इन्हें पता है कि भाई इसके अलावा मेरे पास और यहाँ पर कोई चारा नहीं है, क्योंकि इनके पास कोई ऐसा प्रूफ है ही नहीं जो सचिन ने यहाँ पर पेश किया था, जो सचिन ने यहाँ पर बताया। और इनके पास यहाँ पर क्या है, सिर्फ लीगल लीगल खेलने खेलने का यहाँ पर चीज़ है। अब ध्यान से देखिए, अब देखिए इनको जो करना था वो तो इन्होंने नहीं किया कतई। देखो इतनी बड़ी मिस्टेक करने के बाद, दूसरों के घर बर्बाद करने के बाद, यहाँ पर ये उम्मीद रखती हैं, ये एक्सपेक्ट करती हैं कि लोग इनके साथ अच्छा करें, इनको यहाँ पर रिस्पेक्ट दे, लेकिन खुद की सेल्फ रिस्पेक्ट कहाँ है इनके पास, बताइए ना। यहाँ पर इनको ये सारी चीज़ें होने के बाद इन्हें यहाँ पर चीज़ें क्विट कर देनी चाहिए थी, लेकिन ये तो और यहाँ पर चीज़ों को खींच रही है चिंगम की तरह, क्योंकि ये तो यहाँ पर लोगों को अभी भी एटीट्यूड दिखा रही है। अरे भाई, अगर आपने इतना कुछ किया है तो आपको पोलाइट हो जाना चाहिए, आपको डाउन टू अर्थ हो जाना चाहिए, आपको मिस्टेक एडमिट करनी चाहिए कि हाँ भाई मैंने ये मिस्टेक की है, मेरे से ये गलती हुई है, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आगे से ये मेरे से मिस्टेक ना हो। लेकिन वो कहते हैं कि एक तो चोरी ऊपर से सीना चोरी। एक तो आपने ये सारी गलती की, एक्सेप्ट करने के बजाय आप कह रहे हो कि भाई जितने लोग सालों से मुझे जानते नहीं थे आज वो भी उठकर आ रहे हैं और मेरे पर एलिगेशन लगा रहे हैं कि हाँ भाई निया दीदी ने मेरे साथ भी ये किया था, निया दीदी ने वो मेरे साथ भी ये किया था। ये दरअसल बात कर रही है जेसिका गुप्ता की, यहाँ पर ये बात कर रही है मनीषा की, यहाँ पर ये सारिका जेठू की यहाँ पर बात कर रही है। तो इन सब की बात यहाँ पर ये इनडायरेक्टली यहाँ पर बोलने के लिए कह रही है कि भाई यहाँ पर मुझ पर अटैक करना बंद करो, नहीं तो मैं अपने आप को कुछ कर लूँगी। ये सबसे बेहतरीन तरीका है।
अपने आप को बचाने के लिए ये सबसे बेहतरीन तरीका है कि भाई अपने आप को डिफेंड कैसे करें। अब आपको पता है आप कहीं ना कहीं गलतियों के कठेरे में खड़ी हो चुकी हैं, लोग आपके ऊपर एलिगेशंस लगाएंगे, जो कर्म कांड आपने किए हैं उसका तो भाई आपको टिकड़ा आपके ऊपर फोड़ेंगे। और अब आपको बचाने का सिर्फ एक ही रास्ता है कि भाई मैं अपने आप को कुछ कर लूँगी, मैं तीन लोगों के नाम पर ये चीज़ लिख कर जाऊंगी कि, कि मेरी जान गई तो भाई यहाँ पे तीन लोग जिम्मेदार होंगे। एक्चुअली देखा जाए तो दीदी कुछ नहीं करने वाली, दीदी को सिर्फ यहाँ पर क्या करना है, अपने आप को प्रोटेक्ट करना है दूसरों के ऊपर यहाँ पर इल्ज़ाम लगाकर। इनका कहना है कि भाई यहाँ पे हमारी भी इज्जत है, हम भी इज्जतदार लोग हैं। तो दीदी जी यहाँ पर इज्जतदार लोग अपने घर की इज्जत दूसरों के आगे यहाँ पर नीलाम नहीं करते, दूसरों का घर उजाड़ कर अपना घर यहाँ पर नहीं बसाते। क्यों आपने नहीं सोचा उस समय पर कि एक छोटी सी लड़की का घर यहाँ पर मैं बर्बाद कर रही हूँ अपना घर आबाद करने के लिए? क्या आपको ऐश करनी थी ऐसी? आपको क्या ऐश करनी थी? जैसे आप अभी शादी के बंधन में बंधने जा रही है वैसे ही शरीफों की तरह यहाँ पर बंध लेती, कोई आपके ऊपर उंगली भी नहीं उठाता, उल्टा आपको सब शाबाशी देते कि भाई चलो ठीक है, खुश होते कि भाई ताशी को यहाँ पर पिता मिल रहा है, एक विधवा औरत को एक पति मिल रहा है। जैसे हम खुश हो रहे थे आपकी सगाई के टाइम पे, कितना हमें गर्व था कि भाई सुमित जी कितने अच्छे इंसान हैं। गर्व तो आज भी उनके ऊपर है कि भाई सब कुछ जानते हुए भी यहाँ पर वो जगत दीदी को यहाँ पर एक्सेप्ट कर रहे थे। लेकिन यहाँ पर घृणा सबसे ज़्यादा आपके ऊपर आती है कि भाई इतना अच्छा इंसान यहाँ पर आपकी ज़िंदगी में आया था। लोग ये भी बात कर रहे हैं कि भाई दो साल पहले से ही यहाँ पर जगत दीदी इनको जानती है, तो तब भी अपने कदर नहीं की। सारिका जेठू यहाँ पे जो थी उन्होंने आपको पहले ही कहा था कि भाई अपने कदम यहाँ पर पीछे हटा लो, तब भी आपने नहीं हटाए। लेकिन इस दलदल में आप धंसती गई धंसती गई और उस लड़की को आज आप यहाँ पर धमकी दे रही हो कि भाई मैंने तुम्हारे हस्बैंड को उड़ाया तो नहीं ना, वो तो हमेशा मेरे साथ जाने के लिए रेडी था, उसको यहाँ पर मैं एक इशारा कहती ना, एक इशारा करती तो मेरे साथ भाग जाता, मैं लेकर तो नहीं गई ना, मैंने ये हरकत तो नहीं की ना उसके साथ। अरे भाई क्या बात कर रही है। एक तो आपको यहाँ पे नरम दिल से उससे माफ़ी मांगनी चाहिए थी, क्योंकि आज आपके पास कोई सबूत नहीं है अपने आप को सच साबित करने का, जबकि आप ढिंडोरा पीट रही थी कि भाई मैं आऊँगी, मैं आऊँगी, मैं सच लेकर आऊँगी, लेकिन सच तो बहुत दूर की बात है, सिर्फ यहाँ पे रोना रोना रोना। और इतनी रोने की क्या बात थी। आप कह रही हैं कि भाई मैंने रिश्ता तोड़ दिया, तो भाई आप एहसान कर रही हैं यहाँ पर सुमित महल पर। सुमित महल एक तो वो बेकसूर इंसान है, उसने आपको एक्सेप्ट करने के लिए कहा और आप बोल रही हैं कि भाई मैंने रिश्ता तोड़ दिया। भाई रिश्ता तो उसे तोड़ना चाहिए, क्योंकि आपने कांड किए हैं, उसने कोई कांड नहीं किए।
उसने कोई चीज़ ऐसी हरकत नहीं की जिससे आपके दामन पर दाग लगे, लेकिन दाग तो अपने दामन पर आपने खुद ही लगाए। तो आप खुद ही यहाँ पर एहसान जता रही है कि भाई मैंने, आप खुश हो गए, मैंने तो ये रिश्ता तोड़ दिया, अब तो आप लोग खुश हो ना। भाई खुश कोई इंसान इस चीज़ से नहीं होता किसी के घर को तोड़ के, किसी के घर को बर्बाद करके। हम घर जोड़ने में बिलीव करते हैं, घर तोड़ने में नहीं। लेकिन घर अगर किसी ने तोड़ा है तो आपकी हरकतों ने, आपके कांड ने, आपके कर्मों ने, आपके नेचर ने यहाँ पर ये सारी चीज़ें यहाँ पर सामने लाई हैं। अगर आप ऐसा काम नहीं करती तो कतई ही कोई इंसान आपके ऊपर मजाल है कि उंगली उठा लेता। आपकी तो बहुत इज्जत थी, आयरन लेडी तक का नाम आपको दिया गया है, जगत दीदी का नाम आपको दिया गया। आप सोचिए, मतलब इतना अच्छा डेजिग्नेशन किसे मिलता है जो इंसान वाकई इतना ऊंचा होता है। लोगों ने आपको सर पर चढ़ाया, लोग आपके पास बाकायदा आशीर्वाद लेने के लिए आते थे कि भाई जगत दीदी हमें आशीर्वाद दीजिए, हमारे बच्चों के एग्जाम है। आप सोचिए इतना ऊंचा आपको दर्जा दिया गया था। अब इसके बावजूद भी आपने ये सारे कर्मकांड करके अपने आप को खुद ही एक्सपोज कर दिया। अब यहाँ पे अगर किसी ने इज्जत गवाई है तो आपने अपनी इज्जत खुद गवाई है और किसी ने नहीं गवाई। अगर आप ऐसे काम ना करते तो कतई आपको माफ़ी मांगने की ज़रूरत ना पड़ती। और आज आपने माफ़ी क्यों नहीं मांगी, इस चीज़ पर भी यहाँ पर लोग सवाल उठा रहे हैं कि भाई वो इंसान देखो सचिन, उसने एक एक इंसान से यहाँ पर माफ़ी मांगी, अपने दर्शकों से, अपनी बीवी से, अपने पूरे परिवार से। और वो कहते हैं कि शाम का भूला अगर घर आ गया तो उसे भूला नहीं कहते। क्या सच है या नहीं? अब ये बात मुझे ज़रूर comment करके बताना। आज आप कहते हो कि हम लोग इज्जत इज्जतदार लोग हैं, हमारी इज्जत यहाँ पर उछल रही है। उस दिन आपको याद नहीं आया ये कर्म कांड करने के लिए? आप कहती कि भगवान है, भाई भगवान है तो सबके लिए। जिस दिन आपने उस लड़की का घर उजाड़ा तभी भगवान नहीं थे, और आज आप यहाँ पर झूठ मूठ कर रो रही हो तो आज भगवान है। मुझे एक बताइए भाई, भगवान सबके लिए है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर बैलेंस्ड होती हैं, अनबैलेंस कुछ। आज लोग आपके ऊपर वीडियो बना रहे हैं तो आपको इतना ज़्यादा रोना आ रहा है क्योंकि सारे चीज़ें आपका एक्सपोज हो रही है इस वजह से। लेकिन जब आप ये सारी चीज़ें कर रही थी और लास्ट तक सारी चीज़ें होने के बाद भी आप उसके बर्थडे पर उसको मैसूर भी ले गई और आप कहती कि भाई आज भी अगर मैं कहती तो मेरे साथ वो दौड़ा दौड़ा चला आता। आप मुझे ऐसा लगता है कि आपको गलती का एहसास नहीं हुआ, आज भी आप लोगों को धमकियाँ दे रही हैं, आप बाकायदा उनके धम धमकियाँ दे रही कि भाई मैं ऐसा कर सकती थी, मैं वैसा कर सकती थी। लेकिन आज आपको अपने दिल को, अपने ईगो को कहीं ना कहीं मार कर और आपको अपनी इज्जत रखनी चाहिए थी और कहना चाहिए था कि भाई जो भी मुझसे हुआ, किसी के साथ भी मैंने ऐसा किया कि भाई मुझे नहीं करना चाहिए था, चलो मेरे से हो गया, इंसान से गलती होती है। अगर ये चीज़ आप कहती तो लोग आपको महान बना देते। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसे लगा हमें comment बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you.